नमश्कार दोस्तों स्वागत है आसवभी का क्रिकेट लाइन गुरू में और आपके साथ मैं हूँ प्यांका दोस्तों IPL 2022 मेगा आउक्षन का जो दी एंड है वो अब हो चुका है क्योंकि बैंगलूरू में दो दिन दक चली नीलामी में 204 खिलाडी अब बिप चुके हैं तो वहीं करीब 551 करोड रुपए इस आउक्षन में खर्च हुए हैं इस नीलामी में दोस्तों इशान किशन जो है वो सबसे महंगे खिलाडी रहे और उन्हें मुंबई इंडियन्स ने 15 करोड 25 लाग रुपए में खरीद लिया तो वहीं दीपक चौहर दूसरे सबसे महंगे खिलाडी रहे आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर सबी 10 टीमों ने किन-किन खिलाडियों को अपनी टीम के साथ जोड़ा है वो भी कितने रुपए में तो चलिए सबसे पहले दोस्तों शुरू करते हैं डेली कैपिटल्स के साथ तो सबसे पहले आपको बता देते कि डेली कैपिटल्स ने कितने खिलाडियों को रिटेन किया था और आईपिएल आउक्शन में डेली कैपिटल्स ने जिन खिलाडियों को खरीदा है उनमें शामिल है पेविट बॉणनर जिने 6 करोड 25 लाख रुपए में खरीदा गया है तो वहीं मिचेल माश है जिने 6 करोड 50 लाख शारदूल ठाकुर 10 करोड 75 लाख मुस्तफिजूर रह्मान 2 करोड रुपए कुलदीत यादप 2 करोड अश्विन हेबर 20 लाख रुपए सर्फरास खान 20 लाख रुपए कमलेश नागर कोटी 1 करोड 1 लाख रुपए केस भरत 2 करोड मन्दीत सिंह 1 करोड 10 लाख खलील एहमत 5 करोड 25 लाख चेतन सकारिया 4 करोड 20 लाख ललित यादप 65 लाख रिपल पटेल 20 लाख यश्थुल 50 लाख रोफमेन पौवे 2 करोड 80 लाख प्रवीर दुवे 50 लाख लुंगी एंगिडी 50 लाख और आखरी खिलाडी है टिम साइफ़ट जिनने 50 लाख रुपए में खरीदा गया है तो दोस्तो ये सबी खिलाडी है जो डेली कैपिटल्स के साथ टीम में आईपिल में धमाल बचाते हुए नजर आएंगे तो वहीं दोस्तो चेले सुपर किंग्स आईपिल की मौजूदा चेंपियन है और उसने एक बार फिर से पुराने खिलाडियों पर दाव चला है MS-2 ने की अगवाई वाली फ्रिजाइज ने दीपक चाहर के रूप में सबसे महगा खिलाडी खरीदा है वो CSK के आउक्शन की इतिहास में 15 करोर से ज्यादा की कीमत पर विकने वाले पहले खिलाडी है बतादे की चन्ने सुपरकिंग्स ने MS-2 नी, रविंद्र जडेजा, रितुराज, गाइकवार, मुईन अली को पहले ही रिटेन कर लिया था लेकिन आउक्शन में चन्ने सुपरकिंग्स ने रॉविन उत्थपा, अमबाती राइडू, डिवान कॉन्वे, सुपरांशू स्तिनापती, एन जग्दीशन, हरी श्रीनात, दीपक चाहर, केम आसिम, तुष्यार देश पांडे, महिष्ट तिक्षडा, सिमरजीत सिंग, एडम मिलने, मुकेश चौदरी, क्रिस जॉर्डन, ड्वेन ब्राबो, शिवं दुवे, राजवर्दन हंगरेकर, ड्वेन प्रिटोरियस, मिचेल सेंटनर, प्रशांत सोलंकी, के भगत वर्मा, ये सवे खिलाड़ी हैं जिनने चेमेल सुपरकेंग्स ने आईपिल के लिए अपनी टीम के साथ जोड़ा है, तो वहीं दोस्तों अगर मुंबई इंडियन्स की बात करें, तो मुंबई इंडियन्स में रोहिच शर्मा को सोला करोड रुपए, जस्प्रीत गुमरा को बारा करोड, सुरिकमार यादप को आठ करोड और कायरान पुलाट को छे करोड रुपए में पहले ही रिटेन कर लिया था, लेकिन मुं प्रोगन अश्वन 1.60,000,000 रुपए, जैदेव उनादकर 1.30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 जो कि सचेन तेंदुलकर के बेटे हैं, उनको 30 लाख रुपे में अपनी टीम के साथ शामिल किया है और इस तरह से मुंबई इंडियन्स की ये स्कॉइट पूरी तरह से अब तयार हो चुकी है तो ये है मुंबई इंडियन्स की स्कॉइट अब आत कर जिनें पंजाब किंग्स की, तो पंजाब में 23 खिलाडियों को आॉक्शन के ज़रिये खरीदा है दो खिलाडियों को पंजाब की फ्रेंचाइस ने रिटेन किया था और रिटेन किये गए खिलाडियों में मयंग अगरवाल जिने 12 करोड रुपे और अर्षदीप सिंग जिने 4 करोड रुपे में पंजाब किंग्स ने रिटेन किया था लेकिन आईपेल आॉक्शन 2022 में पंजाब किंग्स ने जिन खिलाडियों को खरीदा है उनमें कागीसो रबाड़ा जिने 9 करोड 25 रुपे में अपने साथ पंजाब किंग्स ने जोड़ा है शिखरदबन जिने 8 करोड 25 रुपे में जोनी वेरस्टो 6 करोड 25 रुपे राहुल जाहर 5 करोड 25 रुपे हरपीज बरार 3 करोड 8 रुपे रितेश शर्मा 20 रुपे प्रफिम्रन सिंग 60 रुपे शारुखान 9 करोड रुपे इशान पूरेल 25 रुपे लियाम लिविंग स्टोन 11 करोड 50 रुपे ओडियन स्मित को 6 करोड रुपे में संदीप शर्मा को 50 रुपे में राज वाबा को दो करोड रुपए में, तो वहीं रिशी धवन को 55 लाग रुपए में, इनके बाद है प्रेरक मांडक जिनने 20 लाग रुपए में, वैभब अरूडा 2 करोड रुपए, रितिक चटरजी 20 लाग रुपए, बलतेश धांडा 20 लाग रुपए, अंश पटे 20 ला साथ शामिल किया है दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगली टीम के बारे में जो की है राजस्थान रॉयल्स और राजस्थान रॉयल्स ने संजू सेम्सन को 14 करोड रुपए में रिटेन किया था जो अस बटलर को 10 करोड रुपए में और ये शिश्पी जैसवाल को 4 करोड जोड़ लिया है शिम्रोन हैटमायर 8 करोड 5 लाग देवधत पडिगल 7 करोड 75 लाग प्रसिद्ध कृष्णा 10 करोड रुपए युजवेंद्र चहल 6 करोड 5 लाग रियान पराक 3 करोड 8 लाग केसी कैरियपपा 30 लाग नपीप सेनी 2 करोड 6 लाग ओवेट मेक्यो 75 लाग अ पॉरेल 20 लाग तेजस परोका 20 लाग कुल्दी प्यादक 20 लाग शिवंगरवाल 20 लाग रुपए डैनल मिशेल 75 लाग रुपए रैसी इवेंड डेड उसें 1 करोड रुपए नाथन कुल्टर नायल 1 करोड और जिमीन निशम 1 करोड 50 लाग रुपए अगली टीम है दोस्तो सन्राइजस हैदराबाद और सन्राइजस हैदराबाद ने केन विल्यमसन को रिटीन किया था अब्दुल समत को रिटीन किया था और उम्रान मलिक को अपने टीम में रिटीन किया था जिन मैसे केन विल्यमसन को मिले थे 14 करोड रुपए तो वहीं अब्दुल समत को 4 करोड तेर नटराजन को स्यार करोड रुपए में भुनेश्वर कुमार को चार करोड 2 000 0, الاक रुपए में प्रीमघर को बीसलाख रुपए में लाता हुप functioning अभिशेक श्रुमा क्षेक करोड बाख रुपे कार्दिक्तियाकी 4 करूड रुपे श्यशा कोपाल 75 लाख रुपे जय सूचित 20 लाख रुपे एडन मारकरम 2,60 लाख मारकोई जेंसन 4,20 लाख रुपे रमार्यू सैफ़र्ड 7,65 लाख रुपे शॉन एवट 2,60 4 लाख रुपे आर्ट समर्ट को 20 लाख रुपए में शिशांग सिंग को 20 लाख रुपए में सौरफ दुबे को भी 20 लाख रुपए में और विश्नु विनोथ को 50 लाख रुपए दे दिये गए तो वहीं गलेन फिलिप्स को 1 करूर 50 लाख रुपए दिये गए जो कि है Kolkata Knight Riders दोस्तों तो Kolkata का FULL SQUAREDA हम आपको बता ने वाले हैं जुन में से Kolkata Knight Riders ने अंधरेर रसेल को 12 करोड रुपए में पहले ही रिटेंड कर लिया था वरुण चक्रवर्ती को 8 करोड रुपए में च्वेंकटेश्वर अयर को भी 8 करोड रुपे में तो वहें सुनेल नरेन को 6 करोड रुपे में अपनी टीम में रिटेन किया था। लेकिन आउक्षन में कॉलकाता नाईट रुपे में जिन खिलाडियों को अपनी टीम में जोडा है वो है पेट कमिंग 7 करोड 25 लाक रुपे। श्रिय शयर 12 करोड 25 रुपए, नितीश राणा 8 करोड रुपए, शिवम मावी 7 करोड 25 रुपए, श्यंदन जैक्सन 60 रुपए, अजिनके रहाने 1 करोड रुपए, रिंकु सिंग 20 रुपए, अनकूल रुए 20 रुपए, रसीक डार 20 रुपए, बींदरजीत 20 रुपए, 1 करोड 5 रुपए में, रमेश कुमार, फिर से 20 रुपए, मौहमन नभी 1 करोड रुपए, उमेश यादफ 2 करोड रुपए, अमन खान 2 रुपए, और इस तरह से कॉलकता नाइट वाइडर्स ने अपने पूरे स्वेट को तयार कर लिया, दोस्तों अगली टीम है RCB, और RCB आखिर किन खिलाडियों को और कितने रुपए में अपनी टीम के साथ जोड़ा है, ये सभी फ्रांस जानना चाहते हैं, वापको बता दे कि 5 डुपलिसिस को 7 करोड रुपए में, रोयल चैलेंजर पैंगलूरू ने अपने साथ कर लिया है, हशल पटेल को 10 करोड 75 अनुच रावत 3 करोड 4 रुपए, आकाश्ती 20 रुपए, महिपाल लोंब्रोड 95 रुपए, फिन एलन 80 रुपए, शेरफन रदरफोर्ट 1 करोड रुपए, जैसन बहरंडौर 55 रुपए, सुएश प्रभू देसाई 30 रुपए, चामा मिलिन 25 रुपए, अनिश्वर गौतम 20 रुपए, और करन शर्मा को 50 रुपए में, आर्सीवी ने अपनी टीम में जोड लिया है, और दोस्तों अगली टीम है गुजरा टाइटेंस, जो की इस साल आईपिल की नई टीम है, और आईपिल में शामिल हुई इस नई टीम ने अपने साथ एक से बढ़कर एक खिलाड 20 रुपए में, गुजरा टाइटेंस पहले ही अपने साथ जोड चुकी थी, राशित खान को 15 करोड रुपए में, और शुमन गिल को 8 करोड रुपए में, गुजरा टाइटेंस ने अपने साथ पहले ही कर लिया था। लेकिन आईपेल उक्षन 2022 में गुज्राट टाइटन्स ने जिन खिलाडियों को खरीदा है नीलामी के दोरान उनके बारे में आपको बता देते हैं तो उनमें शामिल है मोहमद चमी जिनने 6 करोड 25 लाख रुपे में अपने साथ गुज्राट टाइटन्स ने जोड़ लिया है दर्शन नाल कांडी 20 लाख रुपे यश दयाल 3 करोड 2 लाख रुपे अलजारी जोसेफ 2 करोड 40 लाख रुपे प्रदीप सांग्रवान 20 लाख रुपे डिविड मिलर 3 करोड रुपे रिदिमान सा 1 करोड 90 लाख रुपे मैथ्यू वेट दो करूर 40 लाग रुपे गुरकीरण सिंग 50 लाग रुपे साइंसु दर्शन 20 लाग रुपे वरुन एरुन 50 लाग रुपे और ये सभी खिलाडी जो हैं उनको गुजराट टाइटन्स ने अपने साथ दोस्तों जोड लिया है और इस तरह से आईपेल की इस नई टीम की पूरी तरह से स्कॉयर्ट अब बन चुकी है जो की आईपेल में धमाल मचाने वाली है और अब आखरी और एक और नई टीम जो है वो है लखनौ सुपर चेंस तो दोस्तों इस नई टीम ने केल राहू को 17 करोड रुपे में पहले ही अपनी टीम के साथ जोड लिया था मारकस स्टॉइनस को भी 9 करोड 2 लाख रुपे में जोड लिया था लेकिन आई पेल आउक्षन के दोरान लखनों सुपर जोइंस ने दो करोड रुपे शेबाद नदी 50 लाख रुपे मनन बोहरा 20 लाख रुपे आयूश ब्रदोनी 20 लाख रुपे काईल मेयर्स 50 लाख करन शर्मा 20 लाख एविन लुईस 2 करोड और मयंक यादव 20 लाख रुपे और इस तरह से लखनों सुपर जोइंस ने अपने स्वैर को तयार कर लिया है और इस टीम में शामिल सभी खिलाडियों को देख कर लगता है कि लखनों ने पहले से ही प्लानिंग कर रखी थी कि आखिर उन्हें किन खिलाडियों को अपने टीम में शामिल करना है और उन्हें बहुत ही सो समझ कर इन खिलाडियों को शामिल किया है तो दोस्तों आखिरकार क्रिकेट फैंस को जिस चीज का इंतुजार था वो था आउक्षन जो कि 12 और 13 फरवरी को हो चुका है और सबसे जादा वो इस चीज के लिए एक्साइटेड थे कि आखिर उनका फेवरेट को अपने साथ शामिल किया है वो भी कितने रुपे में यह सारी डीटेल हम आपको बता चुके हैं अब आप जल्दी से अपना फोन उठाई और हमें बताईए कि आखिर आपका इनमें से कौन सा फेवरेट खिलाडी है और क्या वो खिलाडी आपकी पसंदिदा टीम में शाम साल मचाने वाली है आप सभी प्लेयर्स के नाम सुन चुके हैं आप सभी टीम्स में जो स्कुएट बने हैं वो भी देख चुके हैं तो आप जल्दी से हमें बताईए कि आखिर आपको इन दस टीमों में से सबसे जादा स्ट्रॉंग टीम जो है वो कौन सी लग रही है साथ कि अपने फेबरेट खिलाडी का भी नाम बताईए तो दोस्तों देर मत कीजिए जल्दी से फोन उठाकर हमें अपनी फेबरेट टीम का नाम बताईए और साथ ही ये कि इन में से कौन सी स्ट्रॉंग टीम होने वाली है इस साल के आईपियल में क्रिकेट की तमाम लीटेस्ट अपडेट्स चानी के लिए सब्सक्राइब करें क्रिकेट लाइन गुरू चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें अल्सो फॉलो अस ओन इंस्टाग्राम फोर क्विक अपडेट्स